Hello friend, welcome to stock research centre. आज हम यहाँ पे बात करने वाले हैं आईआरएफसी के dividend के बारे में। यहाँ पे जो आईआरएफसी है कितना dividend इस क्वार्टर में प्रोवाइड करेगा वो सारी इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करेंगे। और जो करेंटली प्राइस है यहाँ पे आईआरएफसी की 21, क्या ये प्राइस जो है इस प्राइस पे बाइंग कर सकते हैं कि नहीं कर सकते, कि रुकना चाहिए हमको, ये सारी इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करेंगे। जो लोग हमारे चैनल पे नए बने हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही यहाँ पे जो बेल नोटिफिकेशन है उसको ऑन कर लें। इससे क्या होगा, आपको प्रॉपर नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। यहाँ पे आईपीओ बहुत अच्छे अच्छे आने वाले हैं। एलआईसी का आईपीओ आने वाला है और जोमेटो का भी यहाँ पे आईपीओ आने वाला है। ये जो दोनों आईपीओ हैं आपको यहाँ पे अच्छा खासा यहाँ पे लिस्टिंग गेन दे सकते हैं। आपके जो कैपिटल को है यहाँ पे थ्री एक्स टाइम भी कर सकते हैं। मेरे को लगता है कि आईआरएफसी मतलब जो एलआईसी है, एलआईसी आपके जो कैपिटल है, अगर एलआईसी का आईपीओ आपको अलॉट होता है तो आपका कैपिटल है यहाँ पे थ्री एक्स टाइम हो सकता है। तो अगर आपके पास डीमेट अकाउंट नहीं है तो डीमेट अकाउंट खोल लीजिए आईपीओ में अप्लाई करने के लिए। तो यहाँ पे इन्वेस्टमेंट भी कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि पहला जो लिंक है यहाँ पे Upstox का है, यहाँ पे अगर अभी आप खोलते हैं तो यहाँ पे आपको फ्री में डीमेट अकाउंट खुल जाएगा और पाँच सौ रुपये यहाँ पे ट्रेडिंग के लिए आपको दिया जाएगा। दूसरा जो लिंक है यहाँ पे zerodha का है, इसमें अकाउंट ओपनिंग चार्ज दो सौ रुपये लगता है और अकाउंट मेंटेनेंस चार्ज तीन सौ रुपये लगता है। बट यहाँ पे एक खास फीचर प्रोवाइड किया जाता है जीटीटी ऑर्डर का, ये बहुत ही शानदार फीचर है। तीसरा जो है यहाँ पे Groww का, इसमें ना अकाउंट ओपनिंग चार्ज लगता ना ही यहाँ पे अकाउंट मेंटेनेंस चार्ज लगता, ये भी फ्री है बट यहाँ पे फीचर प्रोवाइड नहीं किया जा सकते। तो मेरी जो रिकमेंडेशन है ये दो में पहले रहेगी और उसके बाद इसमें बाद में रहेगी। तो जिसमें खोलना है खोल लीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और एक चीज़ और, किसी भी stock में निवेश करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसर्न कर लें, क्योंकि stock मार्केट में प्रॉफिट भी होता है लॉस भी होता है। तो अपना जो रिस्क रिवार्ड रेशियो है अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से पता कर लें, उसके बाद ही किसी stock में निवेश करें। तो यहाँ पे जो आईआरएफसी है यहाँ पे वो मैं बता ही दिया। यहाँ पे जो dividend देता है यहाँ पे कितना देता है, टेन परसेंट का यहाँ पे dividend, मतलब साल भर में ये प्रोवाइड करता है। तो जो पिछला क्वार्टर था, पिछले क्वार्टर में जो IRFC dividend दिया था ये कितना दिया था, one point zero five rupees approximately. अगर माने तो यहाँ पे पाँच परसेंट के आसपास यहाँ पे I R IRFC ने यहाँ पे dividend अनाउंस किया था। अब इस क्वार्टर में कितना यहाँ पे अनाउंस कर सकता है, क्योंकि ये लास्ट क्वार्टर है, तो अगर यहाँ पे dividend अनाउंस करता है आईआरएफसी तो वन रुपीज़ के आसपास यहाँ पे dividend प्रोवाइड करेगा यहाँ पे, क्योंकि ये भी यहाँ पे क्या है पाँच परसेंट है। तो ये dividend यहाँ पे है। dividend से ज़्यादा अच्छी चीज़ ये है कि जो ये प्राइस रेंज चल रहा है इस प्राइस रेंज पे आप यहाँ पे बाइंग कर सकते हो। यहाँ पे जो dividend डेट आएगी, ex dividend date आएगी, उसको मैं यहाँ पे बता दूंगा। एक चीज़ और है, अगर यहाँ पे ex dividend date के पहले आप शेयर को सेल कर देते हो तो यहाँ पे आपको मतलब जो है यहाँ पे जो dividend है वो नहीं मिलेगा। तो आपको ex dividend date के दो दिन बाद तक यहाँ होल्ड करना है। अगर यहाँ पे ex dividend date यहाँ पे फ्राइडे है तो आपको सैटरडे संडे को यहाँ पे तो वैसे ही सेल नहीं होगा, मंडे और ट्यूसडे वेट करके वेनसडे को आप सेल कर सकते हो। तो आप यहाँ पे dividend के लिए भी यहाँ पे एलिजिबल रहोगे और आपको यहाँ पे जो प्राइस रेंज है वो भी यहाँ पे मिल जाएगी। तो वो चीज़ें हैं, अगर आप सेल कर देते हो तो आपको dividend नहीं मिलेगा। और कुछ केस में अगर आप ex dividend date के मतलब में इसमें से सेल करते हो ex dividend date में, तो यहाँ पे जो dividend है वो ब्रोकर के अकाउंट में जाता है और ब्रोकर आपको कम देता है। मेरे जो केस में पिछले बार हुआ था, यहाँ पे 500 हम शेयर रखे थे अपने पोर्टफोलियो में, यहाँ पे जो इसमें 1.05 रुपीज़ का dividend अनाउंस की थी कंपनी। तो जब 1.05 का अनाउंस की थी dividend, तो यहाँ पे मेरा हो रहा था पाँच सौ पच्चीस रुपये के आसपास dividend, और मैं ex dividend date को यहाँ पे सेल कर दिया था और मेरे को लगा कि dividend मिलेगा पाँच सौ पच्चीस रुपये, बट मेरे को पहली बार पता था यहाँ पे। तो यहाँ पे जो dividend मिले, मेरे को मिला है ब्रोकर की तरफ से मिला है, वो भी तीन सौ अस्सी रुपये यहाँ पे, वो भी यहाँ पे zerodha के अकाउंट में। क्यों मिला था? क्योंकि ex dividend date को सेल कर दिया और वो जो dividend है ब्रोकर के अकाउंट में गया, ब्रोकर वो कुछ कट कर लिया और उसके बाद हमको तीन सौ अस्सी रुपये का dividend मिला। तो ये चीज़ें हो जाती हैं। तो आपको यहाँ पे क्या करना है, डायरेक्ट कंपनी से dividend लेना है। तो उसके लिए क्या करना चाहिए, ex dividend date के दो दिन बाद आप सेल करना स्टार्ट करें। अगर आपको सेल करना है, लगता है कि प्राइस सही आ गई है, तो दो दिन बाद यहाँ पे सेल करना स्टार्ट करें। तो ये चीज़ें हैं, तो मैं कहाँ यहाँ पे कवर कर देता हूँ। और एक चीज़ यहाँ पे और मैं यहाँ पे ऐड कर देता हूँ, जो कोविड के केस हैं लगातार इंक्रीज कर रहे हैं और यहाँ पे चार लाख के आसपास हैं और टोटल डेथ जो आज हुई है बयालीस सौ के आसपास हुई है। बट यहाँ पे जो अमेरिका का फ्यूचर है यू और यूरोप का यहाँ पे जो मार्केट चल रहा है ये अच्छे खासे मतलब अपसाइड में है। यहाँ पे अपने ऑल टाइम हाई पे चल रहे हैं यहाँ पे। तो जैसे यहाँ पे कोविड के केस कम होते हैं तो यहाँ पे IRFC का stock आपको बूम करता हुआ दिखाई देगा। मैं यहाँ पे बोल रहा हूँ, जो वर्ड मैं बोल रहा हूँ वो चीज़ यहाँ पे सुनिए, बूम करता हुआ दिखाई देगा, बहुत ही तेज़ी से भागेगा। अगर यहाँ पे कोविड के केस कमने लगे, इंडियन स्टॉक मार्केट में आपको सत्रह हज़ार के भी लेवल यहाँ पे दिखाई दे सकते हैं निफ्टी में। और जो है यहाँ पे निफ्टी बैंक, निफ्टी बैंक में आपको थर्टी नाइन या फोर्टी के के लेवल भी दिखाई पड़ सकते हैं। तो ये चीज़ें यहाँ पे पॉजिटिव हैं, यहाँ पे पॉजिटिव पॉजिटिव न्यूज़ है यहाँ पे, तो वो चीज़ें यहाँ पे आप इंप्लीमेंट कर सकते हैं। IRFC को अपने पोर्टफोलियो का हिस्सा भी बना सकते हैं, dividend भी यहाँ पे प्रोवाइड करेगी। अगर dividend यहाँ पे 21 के रुपीज़ पे बाई करते हैं आप, तो यहाँ पे आपको 21 के रुपीज़ के बाई करेंगे, एक रुपये dividend दे दी तो यहाँ पे आपका बीस रुपये का ही यहाँ पे stock हो गया। अगर stock गिरता भी है तो आपको बीस रुपये का रहेगा यहाँ पे बाइंग प्राइस। तो वो चीज़ यहाँ पे बहुत सही है। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, चैनल पे नए वाले चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, साथ ही यहाँ पे जो बेल नोटिफिकेशन उसको ऑन कर लीजिएगा। इससे क्या होगा, आपको प्रॉपर नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।